असलाम वालेकुम विडियो में हमज़ रॉप देख रहे हैं हमज़ा भाई वाई टी दे यूटूब जेनल तो यार अगर आप लोग के स्क्रीन पर इंड गेम कुछ इस तरह का फ्रोब्लम आर आई टी के एर्र वाला टीके और आपका ये जो लोडिंग लाइन है येलो लाइ और बार इर्र शो कर रहे हैं स्क्रीन पर तो इसका एक ऐसा सलूशन बताने वाला हूँ जस्ट दो सिटिंग आप लोग को बताने वाला हूँ ये वाला मसला आप लोग को जब भी आए न वो सिटिंग करके आप जो एक ही मेंड में सोल कर सकते हैं तो यार वीडियो को बिलक free fire में हम लोग समझते हैं कि हमारे network में हो सकते हैं को इशू चल रहा हूँ लेकिन कई बार maximum जो है यह mobile network का मसला नहीं होता है यह जो हमारी free fire का जो application है ना इसमें एक setting करना होता है जिससे यह एक ही मिन में आप episode कर सकते हो बहुत ही ज़्यदा आसानी से ठीक है तो यार कभी भी ना आप लोग को जो यह वाला मसला आए ना तो अभी मैं जो setting बताने जा रहा हूं देखाने वाला हूं ठीक है तो वह आपने डायरिक्ली कर देना है तो आपका यह मसला सॉल हो जाएगा 100% ठीक है तो चली यार यह क्या setting है दिखा देता हूं मैं तीन सिटिंग बताने वाल हो गोर से जो है देख लेना है अपने तो सिटिंग में आ जाना है तो मैं free fire पर click कर देता हूं simple free fire ठीक है तो यहाँ पर ना मैं सबसे पहले क्या करूंगा data usage यह जो आप लोगों को data usage वाला option नजर आ रहे ना तो data usage पर आप लोगों ने click कर देना है ठीक है और यहाँ पर बेग्राउंड यह जो है ना अप होगा अगर आपके पास तो आपने simply इसको अलाव कर देना है ठीक है बेग्राउंड डेटा वाला जो है ना यह जब green हो जाए ना तो यह जो है clear cache and clear storage तो गलती CPR आप लोगों ने clear storage पर click नहीं करना just clear cache पर click कर देना है ठीक है clear storage पर अगर आपने click किया ना तो फिर आपका profile delete होगा clear cache just आपने कर देना है ठीक है तो इस setting से ना आपके application में अगर कोई मसला हो ना तो 100% वह हल हो जाएगा and यह error वाला जो मसला आ रहा है यह हल हो जाएगा अगर आपके network में मसला है ना तो इसका भी solution बताने वाला हो जिस आपने crew में आ जाना है यह पर search के देना है internet and यहाँ पर यह line आपने लिग देना है internet speed check तो यह वाला line आपने लिग देना है internet speed check तो यहाँ पर कुछ इस तरह का interface आप लोगों को जो है network का क्या speed आ रहे ठीक है मेरे screen पर तो जिस में यहाँ पर click कर देता हूं यहाँ पर कुछ इस तरह के interface आप लोगों के सामने शो हो जाएगा ठीक है तो अब यह मुझे ना मेरे mobile का जो internet speed है ना वो देखाएगा ठीक है तो जैसा कि देख सकते हैं आफ ठीक है तो मेरे mobile का मेरे mobile में network का यह speed आ रहे 9.6 kb ठीक है तो आपने जो है ना अगर आपके mobile में internet का मसला है तो simply आप लोगों ने अगर एक रूम में हो ना एनवाफर आप लोगों को कम speed आ रहे ठीक है 15-20 यह कुछ speed भी नहीं है अगर यह 70-80 होगा ना तब जो है आपका यह error solve होगा ठीक है तो simply आप लोगों ने location चेंज करना है ठीक है एक रूम से दूसरे रूम में जाना है या फिर बाहर चले जाना है ठीक है ताकि यह net ना stable हो जाए ठीक है कर सकते हो बाकी यार कोई भी सवाल हो तो मुझसे comment section में आप लोग पूछ सकते हैं ठीक है जस्ट इस वीडियो पर जो है ना 100 likes target रख रहा हूं भाई एक सो लाइक आप लोगोंने complete कर देना यार ताकि हम भी मोटिवेट हो जाए एंड यार अगर चैनल पर नहीं हो तो इसी तरह amazing helpful content के लिए हमारे चैनल को आप लोगोंने लाजमी सब्सक्राइब कर देना है मिल दें किसी और interesting topic के साथ अपनों और अपनों का बहुत ही सब्सक्राइब को भी द्वाओं में याद रखना अल्लाहाफेज